आज मैं आपको पंचितंत की एक और नई कहानी सुनाऊंगी, जिसका नाम है खूतिया पेड़ किसी जंगल में सभी जानवर मिलजुल कर रहते थे, उसी जंगल में एक बहुत खना पेड़ भी था सभी जानवर उस पेड़ से दूर ही रहते थे, क्यूंकि उन सब का मानना था कि उस पेड़ पर भूत रहता है एक दिन जंगल में भालु आया, और वे रहने के लिए जगा डूणने लगा मैं इस जंगल में तो आ गया, मगर अपनी गुफा कहा बनाऊं? तभी भालु को वो भूतिय पेड़ दिखता है यह जगह थोड़ी दरावनी रखती है, पर यहां शांती बहुत है मुझे अपनी गुफा यही बनानी जाहिए भालु उस पेड़ के नीचे पहुचता ही है, कि तभी वहां बंदल और हाथी आ जाते है और भालु को वहां अकेला देखकर बंदल बोलता है अरे भालु भाई, तुम यहां अकेले क्या कर रहे हो? मैं यहां रहने के लिए गुफा बना रहा हूँ भालु भाई, तुम यहां अपनी गुफा नहीं बना सकते, यह जगे सुरक्षित नहीं है सुरक्षित नहीं है तुम कहना क्या चाते हो हाथी भाई ठीक बोड़ रहे हैं इस पेड़ पर तो भूत रहता है तुम मेरे घर के नीचे अपनी गुफा बना लो वहां तुमें कोई परिशानी नहीं होगी अगर यह सच है तो मैं अपनी गुफा बंदर भाई के घर के नीचे ही बनाऊँगा तीनों वहां से चले जाते हैं भालू अपनी गुफा ठीक उसी पेड़ के नीचे बनाता है जिस पेड़ पर बंदर रहता था भालू निशिंद होकर वहां रहने लगता है एक दिन भालू जंगल में घुमने के लिए निकलता है घुमते घुमते वह उसी पेड़ के नीचे जा पहुंचता है अगर इस पेड़ पर भूत रहता है तो वह मुझे इतने दिन से दिखाई क्यों नहीं दिया मुझे लगता है क्या जरूर कुछ गड़बड है भालू के ऐसा कहते ही पेड़ के उपर से आवाज आती है तुम यहाँ आ तो गए हो लेकिन जा नहीं पाओगे मैं तुम्हें खाजाओगा कान यहाँ मैं इस पेड़ पर रहने वाला भूत हूँ भालू डर कर वहाँ से भाग जाता है भूत भूत भागो भागो अपनी गुफा में पहुँचकर भालू बंदर को बुलाता है अरे भाई क्या हुआ क्यों चिला रहे हो बंदर भाई मैंने अभी भूत देखा वहीं उस पेड़ के नीचे क्या भूत मैंने तुम्हें वहाँ अकेले जाने से मना किया था तुम अभी इस जंगल में ने हो और वो भूत तो बहुत खतरनाक है उसने पहले भी कही जानुरों को नुक्सान पहुचाया है मुझे तुम्हारी बात मान लेनी चाहिए थी आज के बाद मैं कभी भी वहाँ अकेला नहीं जाऊंगा भालू अब उस पेड़ के पास कभी अकेला नहीं जाता था एक दिन भालू को जंगल में एक गोरिला लिखता है लगता है ये गोरिला जंगल में नया आया है वरना आज से पहले तो मैंने इसे कभी नहीं देखा भालू उसके पीछे चल पड़ता है कुछ दूर जाने के बाद भालू देखता है कि गोरिला उसी पेड़ पर चड़ जाता है जिस पेड़ पर भूत रहता है ये देखकर भालू बंदर के पास जाता है बंदर भाई मैंने अभी अभी ये गोरिले को भूत वाले पेड़ पर चड़ते हुए देखा शायद वह इस जंगल में नया है पर गोरिला को तो उसकी दुश्टपा के कारण काफी समय पहले इस जंगल से निकाल दिया गया था तो फिल वो जंगल में क्या कर रहा है पेड़ के पास ही एक पेड़ पर चड़कर छुपकर चिलाता है अरे वह पहुत दिनों के बाद किसी गोरिले की कुछबू आ रही है आज तो पेड़ भरतर खाऊंगा और यह गोरिला तो मुझे देख भी नहीं सकता क्योंकि मैं तो भूत हूँ गोरिला यह सब सुनकर ड़ जाता है वे सभी जंगल की जानवरों को इकठा करता है फिर वे उन्हें सारी बात बताता है बंदर अभी भी उसी तरह से चिला रहा होता है आज तो मैं गोरिले का मास खाकर ही पेड़ भरूँगा पर भूत तो इस पेड़ पर रहता था तेरा वाज उस पेड़ से कैसे आ रही है महराज पेड़ पर कोई भूत नहीं रहता आपने मुझे जंगल से निकाल दिया था इसलिए मैं इस पेड़ पर आप सब से छुपकर रहता था सबी जानवरों को मैंने ही भूत बनकर डराया था जिससे कोई मुझे देख न सके लेकिन अब यहां सचमुच का भूत आ गया है ये सब सुनते ही बंदर नीचे आता है और सब को बताता है यहां कोई भूत भूत नहीं रहता पेड़ पर रहने वाले भूत का सच सामने लाने के लिए ही मैं भूत बनकर इसे डरा रहा था ठीक वैसे ही जैसे इसने हम सब को डराया था गोरिल्ले का जूट पकड़ा जाता है और उसे जंगल से बाहर निकाल दिया जाता है इस तरह सभी जानवरों को भूतिया पेड़ से चुटकारा मिल जाता है और वैसर खुशी से बिना डरे जंगल में रहने लगते है तो बच्चों इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें डर का सामना